हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सबका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में दिखाएंगे कि layer cut है जो आप घर पे है जो कैसे कर सकते हो। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल पे नए हो तो चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करना। तो अभी हम कुछ ही देर में आपको बताएंगे कि अपने आप भी है जो आप layer cut कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि अपने बालों को है जो अच्छी तरीके से सुलझाना है। इस तरीके से कंघे से है जो अच्छे से सुलझा लीजिए। ये इतना आसान layer cut है कि कोई भी है जो घर बैठे बहुत ही आसान तरीके से कर सकता है। तो अभी हम क्या करेंगे, इनके बाल हैं जो सुलझा रहे हैं। जब भी आप किसी प्रकार की कटिंग करें तो आपको सबसे पहले अपने बालों को है जो अच्छे तरीके से है जो धो लेना है, उसके बाद ही आपको कटिंग करनी है। तो इस तरीके से हम है जो कटिंग करेंगे। सिर्फ है पाँच मिनट लगेंगे आपको अपनी कटिंग करने के लिए, ज़्यादा समय नहीं लगता है। और बहुत ही स्टाइलिश तरीके से आप अपनी है जो layer cut है जो घर पे ही कर सकते हो। बस बाल सुलझाने में थोड़ा टाइम लगेगा और फिर आपको जो कटिंग करनी है उसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। ध्यान रखिए, जब भी आप बालों को है जो सुलझाते हो तो क्या करना है आपको कि आपको नीचे से ऊपर की तरफ है जो बालों को सुलझाते हुए जाना है। यदि इस तरीके से आप अपने बालों को सुलझाओगे तो आपके जो बाल हैं जल्दी सुलझ जाएंगे और जो आपको खिंचाव होता है बालों का वो भी खिंचाव कम होगा, जिससे क्या होगा कि आपको है जो दर्द भी बहुत ही कम होगा। और जब भी बाल सुलझाओ तो आपको क्या करना है, एक लेयर बना लेनी है। स्टेप बाय स्टेप आपको बालों को है जो सुलझाते हुए जाना है। थोड़े थोड़े करके बालों को सुलझाइए। जैसे आप देख सकते हो हम किस तरीके से थोड़े थोड़े बाल हैं जो सुलझा रहे हैं, उसी तरीके से आप भी है जो बालों को सुलझा सकते हो। यदि आप घर पे कटिंग कर रहे हो तो आपको क्या करना है कि कोई भी पुराना कपड़ा है तो वह कटिंग शीट की तरह आपको है जो लगा लेना है, ताकि आपके कपड़े हैं जो बिल्कुल भी ख़राब ना हो। तो इस तरीके से आप है जो आराम से सुलझाते रहिए। अभी हमारे बाल हैं जो सुलझने वाले हैं, थोड़े से बाकी थे वो भी हमने लगभग सुलझा लिए हैं। और फिर आपको क्या करना है, इस तरीके से सभी बालों को एकदम से स्ट्रेट कर देना, सीधा कर लेना है। एक बार कंघी काट लेनी है, आपको निकाल लेनी है। और जब भी आप कटिंग करो तो सबसे पहले layer cut यदि खुद अपने आप कर रहे हो तो आपको क्या करना है कि सारे बाल है जो सामने की तरफ लेके आ जाना है। पहले आपको अच्छे से सुलझाना है, फिर सामने की तरफ लेके आना है और फिर कंघी करनी है इस तरीके से। अभी एक हाथ से कंघी करते जाइए और दूसरे हाथ से क्या करना है कि आपको सभी बालों को है जो पकड़ लेना है एकदम टाइट सा। एकदम जब भी आप कंघी करो तो एकदम सीधी आपको है जो कंघी करनी है इस तरीके से।
यहाँ पे आपको क्या करना है कि जैसे कुछ लोग पीछे की तरफ चोटी बनाते हैं, उसी तरीके से आपको है जो एकदम सामने की तरफ है जो रबड़ डाल के जो चोटी बनानी है। नॉर्मल चोटी बनानी है आपको, वैसे गूंथ की चोटी नहीं बनानी है, बस नॉर्मल से आपको रबड़ डालना है। तो इस तरीके से सब बालों को इकट्ठा कर लीजिए और जब आपके सभी बाल इकट्ठा हो जाएं तो आपको क्या करना है कि यहाँ पे एक रबड़ डाल देना है। ये कटिंग आप अपने आप कर सकते हो। ध्यान रखिए नाक की जो सिधाई है उसके सामने आपको है जो चोटी बनानी है। आपको एकदम सेंटर में है जो ये चोटी बनानी है। आपको ऐसा पता नहीं चलता तो आप क्या करें कि अपने नाक के हिस्से के सामने है जो इसको अपनी चोटी को रखिए, फिर आपको पता चल जाएगा। और उसी तरीके से आपको है जो ये करनी है। यदि इस तरीके से करोगे तो आप है अपने आप है जो layer cut कर लोगे घर बैठे। और फिर एकदम ये इस तरीके से है जो दो भागों में बांट के बालों को टाइट खींचना है। और ध्यान रखना है आपने जो चोटी बनाई है वह एकदम सीधी है या नहीं है, सेंटर में होनी चाहिए आपके बालों की चोटी। और फिर से इनमें है जो कंघी निकाल लेनी है। जितने भी बाल उलझे हुए हैं उनको फिर से सुलझाना है आपको। जब आप कटिंग करोगे तो आपको है जो दो रबड़ होते हैं उनकी आवश्यकता होगी, साथ में एक कैंची। इससे आप है जो आसानी से है जो कर सकते हो। इसमें क्या है कि आपको ज़्यादा पैसे बर्बाद करने की ज़रूरत नहीं होती है। घर पे है जो आपको मन करे उस हिसाब से आप कटिंग कर सकते हो। जितने लॉन्ग आपको रखने हैं उस हिसाब से ये कटिंग की जा सकती है। तो एक बार देख लीजिए कि आपने सभी बालों को सुलझा लिया। जब सुलझ जाए तो उसके बाद आपको क्या करना है कि फिर से एक रबड़ है लेना, इस तरीके से रबड़ लेना और उसमें डालना है बालों में। ध्यान रखिए ऊपर वाला जो रबड़ लिया आपने वह हिले नहीं, तो ऊपर से आपको इस तरीके से डालना है। फिर से ये रबड़ टाइट डाल लेना है आपको, ये रबड़ जो ले रहे हो आप। तो हमने जो सेकंड रबड़ भी है यहाँ पे डाल लिया है। फिर एक बार फिर से कंघी कर लीजिए और कंघी करने के बाद में आप रबड़ को है जो इस तरीके से खींचना आपको, जो सेकंड रबड़ आपने डाला था उसको इस तरीके से टाइट खींच के लेके आना है। और जितना लॉन्ग आप बाल रखना चाहते हो वहीं तक आपको लेके आना है। तो इनको है जो इतना लॉन्ग है जो बाल रखने हैं, तो बाकी के जो इनके बाल हैं उन्हें कट करना है। तो आप देख सकते हो इतने बाल हम जो इनके कट कर रहे हैं। तो आपको क्या करना है कि रबड़ के ऊपर की साइड के है जो बाल है जो कट करने हैं। तो इस तरीके से सीधाई रखते हुए आपको जो यहाँ से बालों को कट करना है। तो आप आज से देख सकते हो हम इतने सारे बालों का जो कट कर रहे हैं। इनको है जो बाल ज़्यादा शॉर्ट करवाने थे थोड़े, तो इसलिए हमने कट कर दिए। तो आप देख सकते हो कितने बाल हैं जो हमने काटे हैं। और फिर से आपको क्या करना है, एक बार कंघा निकालना है, टाइट बालों को खींचना है और आपको लगे कि जो भी एक्स्ट्रा बाल निकलते हैं उनको है जो कट कर देना है कैंची से इस तरीके से।
तो यदि आप इस तरीके से करोगे तो पीछे की तरफ आप जब खोल के देखोगे तो ये एकदम से layer cut ही है। तो इस तरीके का layer cut है जो आप अपने आप कर सकते हो। फिर आपको क्या करना है, जो सेकंड रबर डाला था वो भी निकाल देना है। तो आप देख सकते हो इस तरीके से इनका जो कट है वह हो चुका है। अभी हम पास से दिखा रहे हैं आपको। थोड़ा वीडियो की जो क्वालिटी है वह कम है, इसलिए सही से दिख नहीं पा रहा है शायद आपको। और फिर आपको सही से करके इस तरीके से कर लेना है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो इनका जो layer cut है वह बन चुका है। तो जो आप लोगों को ये वीडियो है जो कैसा लगा, अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल पे नए हो तो चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करना। Thank you so much all friends.